नमस्कार, आप देख रहे हैं रेवाड़ी अपडेट। फिट इंडिया खेलो इंडिया के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए रेवाड़ी के Deepak prajapati अलग-अलग इलाकों में एकेडमी चला रहे हैं और इस कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ा रहे हैं। रेवाड़ी के अंदर दो एकेडमी उनकी चल रही है और एक एकेडमी गांव फिद्देड़ी में उन्होंने बनाई हुई है, जहां वो बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं। इस वक्त हम उसी एकेडमी में मौजूद हैं और Deepak prajapati हमारे साथ हैं कि उनका आगे क्या कॉन्सेप्ट है, क्योंकि अधिकांश आपने देखा होगा कि शहरों की तरफ लोगों का रुझान होता है और जो ट्रेनर्स होते हैं वो शहरों में एकेडमी चलाते हैं, लेकिन इनकी जो पहली एकेडमी वो गांव के अंदर इन्होंने शुरू की, तो उसके पीछे क्या इनका मकसद है उनसे जानते हैं। दीपक जी, सबसे पहले ये बताइए कि गांव से आपने शुरुआत की, क्या मोटो रहा पूरा?
यस सर। आ, सर गांव से शुरुआत करने का मेरा सबसे बड़ा मोटो तो यह था कि जो हम लोग जनरली देखते हैं कि भाई एक मेहनती लोग होते हैं तो वो कहाँ से मिलते हैं, भाई गांव से मिलते हैं, साफ सी बात है। तो हमारा पर्पस गांव में आने का यही था कि हम लोग उन लोगों को सामने लेकर के आ सके जो वास्तव में मेहनत करते हैं, वास्तव में किसान से ज़्यादा मेहनत करता है। शहरों में हमें पॉपुलेशन तो मिलती, लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं शहरों के, बट रीज़न क्या आता है कि भाई एक मेहनत देखी जाती है गाँव के अंदर। बाकी लोग है, अकेडमियाँ चल रही है रेवाड़ी में और भी बहुत सारी चल रही है, बट जो गाँव में आकर के जो बच्चे रिजल्ट दे सकते हैं वो हमने रिजल्ट गांव से निकालने की कोशिश की है। अभी जब मैंने शुरुआत की तो बोला कि भाई गांव में हो सकता है कि नहीं चले, चांसेस है कि मोस्टली लोग नहीं आते हैं गांव के, बट सर फिदेड़ी के लोगों ने मेरा बहुत बहुत साथ दिया, उनका बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। जो यहाँ पर उन्होंने एकेडमी मेरी स्टार्ट कराने पे मेरी हेल्प की। यहाँ पर सर एकेडमी काफ़ी अच्छी चल रही है। यहाँ पर हम लोगों को पहले फिटनेस की तरफ ध्यान दिला रहे हैं, उनको फिट कर रहे हैं, फिर उनको जो मेरा प्रोफेशनल गेम है ताइक्वांडो उसके लिए मैं उनको ट्रेन कर रहा हूँ। सेकेंडली सर हम लोग यहाँ पे सेल्फ डिफेंस की भी ट्रेनिंग देते हैं, जैसे कि आपने बताया कि रेवाड़ी में हम लोगों ने अब बाकी दो अकेडमियाँ और चल रही है, वहाँ पर दोनों अकेडमी हमारी फिटनेस और सेल्फ डिफेंस को प्रमोट करने के लिए है। अभी आपने हाल ही में देखा कि आ, कुछ एक इशू आते हैं स्कूलों के अंदर भी, हर एक रोड पे, गांव में, बसों में चलते हुए सेल्फ डिफेंस एक बहुत बड़ा बड़ा मोटो है अभी करंट करंटली टाइम का। तो हम इसको थोड़ा सा दूर करना चाह रहे हैं। हम लोग चाह रहे हैं कि भाई जो हम लोग ट्रेनर्स हैं, जो मार्शल आर्टिस्ट जो बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, लाइक बॉक्सिंग वाले हो गए, ताइक्वांडो वाले हो गए, कराटे, जूडो जूडो या फिर वुशु वाले बंदे हो गए, हम लोग चाह रहे हैं कि उन लोगों को हम लोग साथ में मिलाएं, हम लोग उनको जॉब अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं और लोगों को एक फिटनेस की तरफ प्रमोट करना चाह रहे हैं कि भाई आप लोग फिटनेस के लिए आगे बढ़िए और हम लोग चाहते हैं कि भाई आप फिट रहिए, क्योंकि जो फिटनेस है वो बहुत ज़्यादा बड़ा मोटो है अभी करंट टाइम का, बहुत ज़्यादा बड़ा इशू है।
यही यही मैं पूछने वाला था कि एक बड़ी चुनौती ये रहती है कि ट्रेनर्स कहाँ से लाएंगे, जब आप अलग-अलग गांवों में इस तरह से एकेडमी खोलेंगे तो ट्रेनर्स कहाँ से लाएंगे?
सर देखिए, अभी ऐसे लोग बहुत सारे हैं जो कि गेम छूट चुके हैं। आपने बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन किया, जो कि मैं खुद चाहता हूँ, मैं अपनी खुद की स्टोरी बताता हूँ सर। मैं खुद अभी लगभग दो साल पहले जोमेटो पे था, ठीक है, तो वहाँ पर मैंने एक चीज़ फोकस की कि भाई मैंने बारह साल गेम किया, मैंने उस समय तक लगभग ग्यारह साल गेम किया था। फिर उसके बाद मेरे को जोमेटो पे जाना पड़ा। रीज़न कि भाई हमारे पास ऐसी इनकम का सोर्स नहीं था।
तो ऐसे मेरे जैसे बंदे सर बहुत ज़्यादा लोग हैं जो कि कुछ कंपनियों में जा रहे हैं, फिर अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर बस सरकार से भत्ता लेने के लिए अप्लाई कर रहे हैं। भाई सरकार से भत्ता लेने का चलो ठीक है, तुम्हारे पास ऑप्शन है, बट कुछ ऐसा भी करो ना कि तुम लोग नया स्टार्ट स्टार्ट कर सको। तो सर मुझे लोगों ने एक और नाम भी दिया कि भाई आप लोग एंटरप्रेन्योर भी हैं आज के टाइम के नए, तो मैं लो, उन लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने मेरे को सपोर्ट किया शुरुआत में। तो मैं सर एक एंटरप्रेन्योर का भी काम कर रहा हूँ। अभी जो आप सामने बैनर देख रहे हैं Spodas का, जो आप बैनर देखेंगे अभी, यहाँ हमारा Spodas के अंदर हम लोग तीन लोगों को जॉब दे रहे हैं, स्पोर्ट्स, डांस एंड स्टोरी। हम लोग इन तीनों लोगों को साथ में लाना चाहते हैं कि भाई आप लोग सभी आगे निकलो। टैलेंट होता है, देखो सर टैलेंट तीन मामले में आगे निकल के आता है, तेज भागना, तेज घूरना, अच्छा डांस करना, अच्छे स्टंट्स करना, अच्छे अच्छा गायन करना। तो उस तरह से हम लोग इन लोगों को सबको साथ में लेकर के आ रहे हैं। अभी इन सभी लोगों को साथ में ला करके हम लोग सबसे पहले देश को टैलेंट के लिए आगे निकालेंगे, ठीक है। हम लोग चाहेंगे कि भाई लोग घर से बाहर निकले और कुछ ना कुछ करें। अभी अगर हम लोग बच्चों को कुछ कराएंगे ही नहीं, देखो सबसे बड़ा रीजन क्या है हमारा ग्राउंड पे होने का, कि अगर कोई किसी ना कुछ, हर बच्चे को कुछ ना कुछ करना होता है। अगर बच्चा घर में रहेगा, फ्री रहेगा तो पबजी खेलेगा, क्योंकि उसके पास नज़दीकी फ़ोन पड़ा हुआ है, मम्मा का है, पापा का, किसी का भी हो। हम भी हम लोग चौबीस घंटे बच्चे के साथ नहीं रह सकते हैं, बच्चा कुछ टाइम फ्री भी रहता है। तो हम चाहते हैं बच्चे, आप उस समय बच्चों को अपनी नियर बाय किसी भी एकेडमी में भेजिए। मैं ये नहीं चाहता कि आप अमेरिका में भेजिए, नहीं, आप उसको फिटनेस के लिए प्रमोट कराइए, आप उसको किसी डांस एकेडमी में डालिए, क्योंकि वो टैलेंट में जाकर के देश को बहुत ज़्यादा आगे ले जाने के चांसेस रहते हैं। अभी हम हाल ही के ओलंपिक की बात करें तो हमारा देश वहाँ पे सैंतालीसवें पायदान पे था, सैंतालीसवें अड़तालीसवें पायदान पे था। आ, हमारा ओनली एक गोल्ड मेडल आया। देखिए देखे तो हम लोग तो बहुत खुश हुए, हम लोग तो बहुत ज़्यादा खुश हुए कि हमारा एक गोल्ड मेडल आया, पर बाकी इंटरनेशनल मीडिया ने देखा क्या छपा था वहाँ पे, न्यूज़पेपर में एक बड़े से इंटरनेशनल न्यूज़पेपर में छपा हुआ था कि इंडिया का सिर्फ एक मेडल आया। क्या इतना बड़ा देश, सेकंड नंबर पे पॉपुलेशन आती है हमारी, ठीक है, और हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड सेकंड नंबर पे छोड़ते हैं, हमारे पास लोग इतने सारे हैं, पॉपुलेशन हमारी इतनी ज़्यादा है, पर उसके बावजूद टैलेंट हमारा माटियों में रुल रहा है। रीज़न कि या तो आसपास सुविधा नहीं है। इसी रीज़न के पीछे सर मैंने गाँव में एकेडमी डाली। अभी गाँव के बच्चे हैं, करते तो हैं, खेतों में काम करते हैं, सब कुछ करता है, अच्छा है, फिट भी रहते हैं, पर वो फिटनेस अगर हम लोग सही रास्ते से इंटरनेशनल ओलंपिक तक लेके जाएंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प होगी।
अभी यहाँ कितने बच्चे अपने पास में, और जब आके, जो आगे एकेडमी हम खोलने की बात कर रहे हैं तो आगे कहाँ कहाँ खोलने वाले हैं, क्या लक्ष्य लेके चल रहे हैं?
सर आ, अभी हम लोग अभी फ़िलहाल एक तो फिदाड़ी में चल रही है, एक हमारी रेवाड़ी सेक्टर चार में चल रही है आ, सेंट्रल पार्क के अंदर, दूसरी हमारी Kidzee school, Mount Litera Zee school जो अपना गोपाल देव चौक के पास है, वहाँ पे चल रही है। तो अभी हमारी जो सेकंड उसके फोर्थ एकेडमी हमारी करने की प्लानिंग है, हमारी बावल में करने की प्लानिंग है, ठीक है। हम लोग हम लोग चाहते हैं कि रेवाड़ी को हम लोग हर एक दस एक किलोमीटर के एरिया में डिवाइड करेंगे और हर दस किलोमीटर के सर्कल में एक एकेडमी हमारी होगी, और ओनली ताइक्वांडो की नहीं, ओनली जूडो के नहीं, हमारा मोटो है कि हम लोग वहाँ पे हर एक तरह का स्पोर्ट्स कराएं।
जो
काफ़ी काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं, जैसे कि हमने देखा कि प्राइवेट स्कूल काफ़ी इस तरह की एक्टिविटीज़ करा रहे हैं, लेकिन जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं वहाँ पे भी कई ऐसे प्रतिभाशाली बच्चे हैं जिनको मौका नहीं मिलता, तो उनको निखारने के लिए, उनको आगे लाने के लिए क्या कोई प्रयास है आपका?
हम्म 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 हाँ सर, हम लोग उन्हीं के प्रयास करें। देखो गांव में एकेडमी की है, अभी हम लोग देखते हैं जो किसानों के अक्सर जो बच्चे देखे जाते हैं नॉर्मली गवर्नमेंट स्कूल्स में जाते हैं, तो हम लोग गवर्नमेंट स्कूल्स के जो हमारे पास बच्चे आते हैं उसमें हमारे लगभग दस फीसद दस प्रतिशत बच्चे ऐसे हैं, या फिर ये कहें फिफ्टी परसेंट बच्चे ऐसे हैं कि जो गांव गवर्नमेंट स्कूल से आते हैं। मैं अभी करंटली सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग भी दे रहा हूँ स्कूलों के अंदर, गाँवों के अंदर, जो अभी सरकार के द्वारा Rani Lakshmi Bai self defence training programme चलाया जा रहा है, मैं उसमें भी रेवाड़ी का हेड और हमारे साथ में होशियार भाई हैं, उनके साथ में हेड में हम लोग ट्रेनिंग करवा रहे हैं। सभी एक सौ पैंतालीस स्कूलों में हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि सभी में ट्रेनर्स जा सकें। तो उसकी ट्रेनिंग से हमें बच्चे वहाँ से निकले, हमने उनको बताया कि भाई आप लोग स्पोर्ट्स में भी आ सकते हैं, वहाँ पर हम लोग सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग करा ही रहे हैं साइड में। अभी उनके द्वारा हमारे पास बच्चे आए तो हम उन बच्चों को हाफ फीस में, जो सर हमारी एकेडमी की फीस है, हम लोग गवर्नमेंट स्कूल्स के बच्चों को हाफ फीस का प्रोस्पेक्टस दे रहे हैं कि भाई आप लोग फीस पे नहीं कर पाते हैं, आप लोग हमसे हाफ पे कीजिए और हम लोग आपको ट्रेनिंग कराएंगे। अभी वो बच्चे भी काफ़ी अच्छा गेम करते हैं। कुछ एक बच्चे हैं तुर्की आवाज़ से आते हैं हमारे पास, रामगढ़ रामगढ़ गांव से बच्चे आते हैं हमारे पास, तो वो बच्चे काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी दे रहे हैं। और जल्दी आ, मेरी आशा है कि अगले जो स्कूल गेम्स होंगे, मेरा मोटो रहेगा कि वहाँ पे हम लोग उन बच्चों को स्टेट्स तक, नेशनल तक हम वहाँ पे लेके जाएंगे उन बच्चों को।
कोई मैसेज बच्चों को, अभिभावकों को कि
सर अब, अब मैं मेनली तो यही मैसेज देना चाहूँगा सभी अभिभावकों को कि भाई अपने बच्चों को स्पोर्ट्स में लेकर के आएँ, ज़्यादा से ज़्यादा स्पोर्ट्स में लेकर के आएँ, तभी हमारा जो इंडिया का एनवायरनमेंट है वो चेंज होगा। अभी एनवायरनमेंट से मेरा मतलब है कि हम लोग एनवायरनमेंट दे रहे हैं लोगों को आगे जगह जगह एकेडमी बना करके, तो जितना ज़्यादा आप एकेडमी में बच्चों को भेजेंगे उतना ज़्यादा अच्छा बच्चा फिट होगा, वो पबजी नहीं खेलेगा, वो अपनी बाहरी एक्टिविटी में कम से कम ध्यान देगा, आप वो वहाँ पे फोकस्ड रहेगा। शाम को थक करके हार के घर जाएगा तो अपने आप ही वो बस रेस्ट करेगा या फिर थोड़ा बहुत स्टडी करेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को गेम में लेकर के आ सकें, उनको फिट रख सकें, क्योंकि आने वाले समय में सबसे ज़्यादा जो इशू होने वाला है वो फिटनेस का होने वाला है। तो जितना ज़्यादा अच्छे बच्चे हमारे फिट होंगे उतनी ही हमारी सारी एक्टिविटियाँ होंगी, उतना ही देश हमारा आगे बढ़ेगा। और मेरा मैसेज यही है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा हमारी सपोर्ट करें और जो जॉब करना चाहते हैं हमारे साथ में, मैं उन्हीं के लिए भी बोलना चाहता हूँ जो भाई आ, कुछ करना चाहते हैं देश के लिए, उनके लिए हम लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छा बड़ा मोटो लेकर के आए हैं कि भाई आप लोग हमारे साथ जुड़े, हम आपको ट्रेनिंग देंगे और फिर आप जा करके वहाँ पर ट्रेनिंग कराइए। आप लोगों की हम लोग ट्रेनिंग कराएंगे, पहले सर्टिफाइड कराएंगे अच्छे से किसी भी गेम के अंदर जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हैं, जिसमें आपने पहले सर्टिफिकेट लिया हुआ है, हम उसी गेम की आपको ट्रेनिंग देंगे, आगे अच्छे ट्रेनर से ट्रेनिंग दिलाएंगे और आप हमसे जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फिटनेस और अपने देश सेवा के लिए आगे बढ़े।
कुल मिलाकर ये है कि Deepak prajapati ये कह रहे हैं कि काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने अलग-अलग जो गेम्स होते हैं उनमें काफ़ी अचीवमेंट हासिल की है, लेकिन फिर बाद में एक वक्त के बाद में वो निराश हो गए और फिर दूसरे फील्ड में चले गए। जैसा कि Deepak prajapati खुद भी बता रहे हैं कि ये खुद भी जोमेटो में चले गए थे, लेकिन उसके बाद इन्हें लगा कि कुछ करना चाहिए और उस, उसी के साथ में इन्होंने एकेडमी की शुरुआत की।
Deepak prajapati को आपने सुना, ये वीडियो आपको कैसी लगी उस बारे में कमेंट्स में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें।
करने में हमारे जो रविकांत सर थे, मेरे जितने भी गुरुजन रहे उनका बहुत ज़्यादा सहायता रही मेरे लिए। जो मेरी शुरुआत हुई यहाँ पे फिदेड़ी में, पर्सनल ट्रेनिंग के लिए मैं आया था यहाँ पे, तो रविकांत सर का बहुत बहुत धन्यवाद था उस, उस चीज़ के अंदर। मैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। धन्यवाद सर, आपने मुझे इस कैपेबल बनाया कि मैं आज इस मुकाम पे हूँ कि मैं पूरी रेवाड़ी को, पूरे देश को कुछ अच्छा करने के काबिल हो पाया। धन्यवाद सर।